नमस्कार आप देख रहें विरा 24 नियूस मैं हूँ आपके साथ हीना बिंड जिले में अब लंपी वाइरस का खत्रा दिनों दिन बढ़ता दिख रहा है बिंड के अटेक के पाली गाउंवा लाहार कस्वे में लच्छर देखे जा रहे हैं अलकि अभी विमारी की पुष्टी नहीं हुई है पसू चिकिस्ता विभाग के अफसरों ने सार्टकता बरतना सुरू कर दिया पश्रूओं में लंपी जैसे लच्छर दिखने पर चिकिस्तकों ने बलड सैंपल लेकर जांच के लिए हैं ये सैंपल जांच के लिए भोपाल भेजे गए हैं वहीं पसू चिकिस्ता विभाग ने 10,500 वैक्सीन की डिमांड भेजी है जो कल तक आ जाएगी इसके साथ सड़क पर घूमने वाली गायों को सबसे पहले लगाई जाएगी लंबे समय देश के अलग-अलग हिस्सों में गायों में लंपी वाइरस का खत्रा बना हुआ है ये बीमारी से बिंड जिले की गायों में पूरी तरह सुरच्छित बताई जा रही थी परंतु इस बीमारी की दहसत अब बिंड की गायों में देखा जाने लगा है पसु चिकिस्सा विभाग से मिली जानकारी के मताबिक बिंड में अब तक बिंड के अटैक में पाच गायें चिणहित की गई है वहीं लहार में एक गाएं चिनहित की गई ये गाएं का माली अब तक चिकिस्सकों को नहीं है समासेवी को गाएं की देख रेक की जिम्मदारी दी गई है बिंड जिले की गाएं को सुरच्छित रखे जाने के लिए वैक्सीन की डिमांड भेजी गई है हलाकि बिमारी की स्पिसल वैक्सीन अब तक नहीं बनी है परन्तु बकरियों में चेचक की बिमारी होने पर पॉक्स वैक्सीन को इस बिमारी से बचाओ के लिए लगाई जा रही है जिन गाईों में ये लंपी वाईरस का खत्रा बना हुआ है वे पसूचिकिस्टा के जांच कराएं इसके बाद पाक्स वैक्सीन को लगाएं आगामी एक या दो दिन में जांच रिपोर्ट आजाएगी इसके साथ ही वैक्सीन लगाएं जाना सुरू किया जाएं